नमस्कार दोस्तों मैं अनुराग पांडे आप सभी का हमारे चैनल S.P. व्लोग में एक बार फिर से स्वागत करता हूँ दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे भारत के उत्तर पूर्वी हिस्से में इस्थित सिक्किम राज्य के दस प्रमुख परेटन इस्थलों के बारे में तो चलिए बिना किसी डेरी के सुरू करते हैं आज की अपनी है वीडियो नमबर एक गंगटोक गंगटोक भारत के उत्तर पूर्वी राज्य सिक्किम की राजधानी है यह एक बहुत आकरसक सहर है जो रानी पूल नदी के पस्ची मोर बसा है कंचन जंगा सिखर की संपूर स्रिंखला की सुंदर रिस्यावली यहां से दिखाई देती है गंगटोक के प्राचीन मंदीर महल और मठ आपको सपनों की दुनिया की सेर कराएंगे यहां देखने लाइक कई स्थान है जैसे गनेश टोक, हनवान टोक तथा तासी वियू पॉइंट अगर आप गंगटोक घूमने का पुरा लुफ्ट उठाना चाहते हैं तो इस सहर को पैदल घूमें यहां से कंचन जंगा का नजारा बहुत ही आकरसक प्रतीत होता है इसे देखने पर ऐसा लगता है मानो यह परवत आकास से सटा हुआ है तथा हर पल अपना रंग बदल रहा है अगर आपकी बहुत धर्म में रूची है तो आपको इंस्टिट्यूट अफ तिबतोलोजी जरूर घूमना चाहिए यहां बहुत धर्म से संबंदित अमुल्य प्राचीन औसेस तथा धर्म गरंत रखे हुए हैं यहां अलग से तिबती भासा संस्कृती दर्सन तथा साहित्य की सिक्षा दी जाती है इन सब के अलावा आप प्राचीन कलाकृतियों के लिए पुराने बाजार लाल बाजार या नया बाजार भी गूम सकते हैं इनके अलावा आप सोंगो जील, लाम पोखरी जील, आरी टार, रूम टेक मठ, दो टूल चोर्टेन, इनहेंची मठ, तासी लिंग, तथा टी सुकला खंग आरी देखने जा सकते हैं नमबर दो पेलिंग पेलिंग सिक्किम के पश्चिम जीले में स्थित एक सहर है, जो रंगीत नदी के किनारे पर बसा हुआ है यह सिक्किम के पश्चिम में 145 किलोमेटर की दूरी पर स्थित है, यहां कुछ घर तथा अधिक संक्या में होटेल है यहां से कंचन जंगा का अदवुत द्रिश से दिखता है यहां से परवत चोटी बहुत नजदीक लगती है ऐसा लगता है मानो यह आपके बगल में है और आप इसे छू सकते हैं यहां का मौसम बहुत ही सुहावना होता है नमबर 3 लाचूंग लाचूंग लगबग 32 मीटर की उचाई पर इस्थित है इतनी उचाई पर ठंड तो पूरे साल होती है लेकिन बर्फ गिरी हो तो यहां की सुंदर्ता को नया आयाम मिल जाता है फोटोग्राफी के लिए यह जगह काफी खुबसूरत है इसलिए लोग यहां सरदी के मौसम में भी खुबाते हैं बर्फ से ढकी चोटियां जरने और चांदी से जिल मिलाती नदियां यहां आने वाले परेटकों को इस्तब्द कर देती है आम तोर पर लाचुंग युम्थांग घाटी के लिए बेस के रूप में प्रयुक्त होता है युम्थांग घाटी को पुर्व का स्वीडजर लेंड भी कहा जाता है नमबर चार रवंगला रवंगला एक लोग प्री चोटा परवती परेटक इस्तल है यह मेनम और तेंदांग पहाड़ियों के बीच इस्तित है यह सिक्किम राजिके दक्षिड जिले में 8000 फीट की उचाई पर इस्तित है यह परेटक इस्तल अपनी खुबसूरत धरोहर के रूप में वनस्पतियों चाय बगान इसमारक जीव जन्तू बर्फ से ढकी चोटी लहराते जरने त्यवहार विचित त्रगाउं पुराने मठ और विशिष्ट इस्थानी संस्कृतिक वातावरण के कारण यहां आने वाले देश विदेश के परेटकों को आकरसित करता है नमबर पांच कंचन जंगा राष्ट योधियान भारत के सिक्किम में स्थित एक राष्ट योधियान और और योधियर रिजर्ब है जो 8586 मिटर यानी 28179 फीट की उचाई पर दुनिया की तीसरी सबसे मूची चोटी है पार्क का कुल छेतरफल 849.5 किलो मिटर है पार्क के अंदर कुछ लेपचा आदिवासी बस्तियां है पार्क में थोलूंग मठ है जो पार्क के बफर जोन में इस्थिते गोमपा है इसे सिक्किम के सबसे पवित्र मठों में से एक माना जाता है पार्क की वनस्पती में समसीतो सड़, चोड़ी, पट्टी और मिस्रितवन सामिल है जिनमें ओप, प्रात्मी की, संटी, मेपल, वीलो सामिल है पार्क की वनस्पती में कई औसधी पौदो और जड़ी गूटियों के साथ उच उचाई पर अलपाइन घास और ज़ाडिया भी सामिल है नमबर 6 लाचेन लाचेन एक छोटा सा सांत कस्बा है जो सिक्किम राज्य के उत्री जिले में इस्थित है इसके नाम का अर्थ है बड़ा दर्रा और हाली में सिक्किम सरकार ज्वारा परेटन के अंदर के रूप में विक्सित किया जाने के कारड यह काफी लोगप्रिय परेटन गंतब बनता जा रहा है लाचेन फ्राकृतिक सुंदर्ता और वन्य जीव जन्तूओ की विविद्दाओं के कारड लगबग सभी परेटकों को रोचक लगता है गंगटोक से लगबग 129 किलोमेटर की दूरी पर लाचेन 2750 मीटर की उचाई पर इस्थित है यह गुरू डोंगमार जील और चोपता घाटी के लिए आधार के रूप में कारे करता है लाचेन में थांगू नामक अनोखी याक दोड़ भी वार्चिक रूप से आयोजित होती है लाचेन में घूमने आने का सर्वस्रिष्ट समय नॉवंबर से जून के बीच है इस दोरान यहां का मौसम सुहावना रहता है गुरू डोंगमार जील और ठांगू लाचेन के परेटन इस्थल है नमबर साथ युकसोम युकसोम सिक्किम के पस्चिम जीले में इस्थिट है धार्मिक इस्थलों की एक सरणी से घीरा हुगा गेंजिंग में यह एतिहासिक सहर सिक्किम में एक लोगप्री अपरेटन इस्थल है और ट्रेकर्स के बीच काफी लोगप्री भी है युकसोम वह सहर है जिसे उत्तर पूरी भारती राज्य सिक्किम का पहला राजधानी घोसित किया गया था और वर्ष 1642 सिस्फि में फुनसोग नाम ग्याल सिक्किम के पहले चोग्याल धारमिक राजधा द्वारा इस्थापित किया गया था चोग्यालों ने सिक्किम में करीब 333 वर्षों तक सासन किया इस जगह के बारे में एक विशेस्ता है युकसोम में इस्थानी लोगों द्वारा सकारात्मक रूप से युकसोम के साथ साथ सिक्किम के अन्य इस्थानों में इको टुरिज्म को बढ़ावा देने के विचार को अपनाये जाने के चलते यह इस्थान अभी इको टुरिज्म गाउं के रूप में जाना जाता है युक्सोम में परेटन की दृष्टी से कई बहुत ही रोचक जगे हैं जिनमें रत्होंग्चू नदी, केचे उपलरी जील, तिब्वती बौध मठ, डूबडी मठ, कर्टोक मठ और तासीन दिंग मठ आधी प्रमुक हैं नमबर आठ नामची, भूटिया भासा में नामची का आर्थ होता है आकास जितना उचा, गंगटोक से 92 किलोमेटर दूर इस्थित नामची सिक्किम का एक चर्चित परेटन इस्थल है, यहां से दारजीलिंग, कलीम, पॉंग, हिल्स और अनेवरफ से ढखे पहाडों के नामची को बहुत मठो और उची उची चोटियों के लिए भी जाना जाता है, सिली गुरी से 90 किलोमेटर दूर इस्थित नामची पश्चिम बंगाल से काफी करीब है, साथ ही सिक्किम के कई प्रमुक सहर भी यहां से दूर नहीं है, प्राकृतिक सुंदर्ता के अलावा, समरिध धितिहास परेटन इस्थलों में विविधता और कई गतिवीधियों के कारण नामची परेटकों की पहली पसंद बनता जा रहा है, नामची के प्रमुक परेटन इस्थलों में नामची मठ, रालंग मठ, समद रुप्त से हील का निस्क्रिय ज्वाला मुकी, तेंदो के वाईचूंग स्टेडियम में गोल्ड कप फुटबॉल टॉर्नमेंट का भी आयोजन किया जाता है, जिसमें भारी संख्या में भीड उमरती है, सरकार ने इस स्टेडियम का निर्माड सिक्किम के फुटबॉल खिलाडी वाईचूंग भूटिया के सम्मान में करा आया थ है, एक घुमाओदार सड़क के बगल में एक विचित्र सहर है, प्रारंब में यह यादगार सिल्क रूट के माध्यम से तिब्बत को भारत से जोडने वाला एक यात्रविंदू था, जुलू का अब सर्वस्रेश ऑफबीट स्थलों में से एक है, केवल 700 लोग ही इस गाउ प्रमुख है, नमबर 10 युम्थांग, शिक्किम के उत्तर में इस्थित युम्थांग एक खोबसूरत इस्थान है, और इसलिए इसे फूलों की घाटी भी कहा जाता है, प्राकृतिक सौंदर ये सम्रिध इस इस इस्थान पर वसंत रीतू के दोरान खिले गुलाब और शिक्किम की राजदानी गंगटोक से 148 किलोमेटर की दूरी पर है, यहां इस्थित सिंगवार रोडो डेंडरन अब्यारन में बुरांस फूलों की 24 किसमे हैं, अप्रेल से मई के अंत तक यह अब्यारन फूलों से लक दक रहता है, युम्थांग के दाहिनी और इस्थित भरे घास के मैदानों सांथ चीड ब्रिक्चो एवं चांदी से चमकते देवदार वनों खूबसूरत ज़र्णों ततानदियों के साथ अपनी प्राकृतिक खूबसूरती के लिए प्रसिद्ध है, युम्थांग में साहसिक गतिविदी के रूप में इसकी काफी लोग प्र पसंद आई होगी, यदि आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो क्रिप्या वीडियो को लाइक, कमेंट और सेयर करें, तथा ऐसी ही और इनफॉर्मेटिव वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, जै हिंद, जै भारत